हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। आपके सामने आज यहाँ पर पांच नंबर्स दिखाई दे रहे हैं। हम देखने जा रहे हैं कि इस महीने आपको कौन सी खुशखबरी मिलेगी, क्या गुड न्यूज़ आपके लाइफ में इस महीने ये जो नया मंथ है आपके लिए लेकर आ रहा है। देखिए, आप चाहे इसे जब देखें, ज़रूरी नहीं है कि आप इसको New Month स्टार्ट हुआ तभी देख रहे हो, हो सकता है कि बीच में देख रहे हो, आप बीस पच्चीस तारीख को देख रहे हो, तब भी आपसे कनेक्ट होगा, क्योंकि मंथ अभी है ना, ठीक है, वो चल रहा है। जब भी देखें, वैसे तो ये सब चीज़ें टाइमलेस होती हैं, आप देखें, विश्वास के साथ देखें और ये भूल जाएं कि कब रिकॉर्ड हुई हैं, कब पोस्ट हुई हैं। आप विश्वास के साथ देखेंगे, यकीन मानिए हंड्रेड वन परसेंट चीज़ें आपके साथ ज़रूर कनेक्ट होंगी, ठीक है। वैसे ये जनरल रीडिंग है, ये बात बोलना बहुत बहुत ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इसमें मतलब अभी उनके लिए नया है सब कुछ, तो वो नहीं समझ पाते हैं कि ज़रूरी नहीं है कि हर बार चीज़ें आपसे कनेक्ट हो। तो यहाँ पांच नंबर है, बहुत ध्यान से देखिए, one two three four five. इस महीने आपको कौन सी गुड न्यूज़ मिलने वाली है, बहुत ध्यान से देखिएगा, प्रार्थना कीजिए ईश्वर से, जो भी कुछ चाहते हैं अपने मन में उसको रखिएगा। चलिए अब हम देखते हैं, हमें क्या पता चलता है कि ये जो महीना आपके लिए है ना, वो कौन सी खुशी लेकर आ रहा है। Number first, number second, number third, number four, number five. तो यहाँ पर पांच कार्ड्स आपके सामने आ गए हैं। आपने जो नंबर चुना था, देखिए कुछ कार्ड्स यहाँ आपको नहीं दिख रहे होंगे, हम इसको चलिए, हाँ हम देखें, ठीक है। अब पांचों कार्ड्स आपको दिख रहे हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे नंबर फर्स्ट। आइए देखते हैं कि आपको कौन सी गुड न्यूज़ मिलेगी इस महीने। टू ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी आ रही है नंबर फर्स्ट आपके लिए। आप कंफ्यूज बहुत हो रहे हैं, देखिए कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, जो दिख रहा है उसको यकीन कीजिए, एक्सेप्ट कीजिए, आगे बढ़िए लाइफ में। अब ईश्वर कितनी कोशिश करें कि आपकी आंखें खोली जाएं, आपको पट्टी हटाई जाए, आप इतना ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, साथ में अपने लाइफ को बर्बाद कर रहे हैं, ठीक है। टू ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी आ रही है अभी आपके लाइफ में। ये जो चीज़ें हो रही हैं नंबर फर्स्ट ना, जो दिख रहा है ना उसको एक्सेप्ट कीजिए, सच है वो। कितना ज़्यादा भ्रम में रहेंगे लाइफ में, डिसीजन लेना ही पड़ता है। टू ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है, डिसाइड तो आपको करना ही करना है लाइफ, ठीक है। अभी कितना आपको समझाया जाए, तो ये जो महीना है ना बहुत ज़्यादा आपके लिए इम्पोर्टेंट होने वाला है। महीने की स्टार्ट में ही आपको समझ में आ जाएगा कि आप जो कर रहे हैं ना, जो सोच रहे हैं ना, वो कहाँ कितना सही है, कितना गलत है। वैसे जो चीज़ें हो रही हैं उसको एक्सेप्ट कीजिए, वो सही है आपके लिए। टू ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी आ रही है अभी। इससे ज़्यादा अगर आप अपनी लाइफ को भ्रम में रखेंगे ना तो फिर आपका नुकसान होगा। टू ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है, ठीक है। ये महीना आप डिसाइड कर लेंगे अपनी लाइफ के बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन लेने वाले हैं नंबर फर्स्ट।
गुड न्यूज़ क्या रहेगी? तो इससे बड़ी क्या गुड न्यूज़ हो सकती है कि जब आप अपने लाइफ में डिसीज़न ले रहे हो और जब आप अपने लाइफ में बेझिझक आगे बढ़ रहे हो, अपनी लाइफ को अपने हाथ में, मतलब ड्राइविंग सीट पे आप खुद ड्राइव कर रहे हैं कार, ऐसा समझेंगे आप इस महीने के बाद आपकी लाइफ में ऐसा चेंज आएगा। टू ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है। आइए देखते हैं नंबर सेकंड हमें क्या पता चलता है कि ये महीना आपके लिए कौन सी गुड न्यूज़ लेकर आ रहा है, कैसा रहेगा ये मंथ आपके लिए। सेवन ऑफ सॉर्ड्स, सॉर्ड्स की एनर्जी आ रही है। ये सा-, ये जो महीना है ना, परिवर्तन का महीना दिख रहा है। इंसान हर कीमत पे इस महीने अपने लाइफ को चेंज करना चाहता है और दिख भी रहा है कि वो चेंज करेगा। Second number two, seven of swords की एनर्जी आपके लिए है। आप अपने काम में सफल हो जाएंगे, फिर उसके लिए आपको कुछ भी करना पड़े आप करेंगे, यहाँ दिख रहा है। साम दाम दंड भेद सब कुछ अपनाने वाले हैं आप इस मंथ और अपने काम को सफल बनाना चाहते हैं किसी भी कीमत पर। देखिए, जब इंसान ये सोच लेता है ना कि उसको ये काम करना ही करना है, हर कीमत पे करना है, तो फिर उसको सफल होने से कोई रोक नहीं सकता है। सेवन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, कुछ गलत मत कीजिएगा, पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव काम कीजिए, आगे बढ़ते रहिए, ईश्वर हमेशा आपके साथ है। ऐसा दिख भी रहा है कि आप जो भी करना चाहते हैं या कर रहे हैं पॉजिटिव है, क्योंकि यहाँ पे ईश्वर का आशीर्वाद भी दिख रहा है, ब्लेसिंग्स भी दिख रही है आपकी तरफ आती हुई। आप अपने जीवन की उलझनों को हटाते जा रहे हैं और आपने सोच लिया है कि अब कुछ भी हो जाए अब नहीं पीछे हटना है, पीछे मुड़ के नहीं देखना है, चाहे उससे किसी को कितना भी नुकसान क्यों ना हो रहा हो, मुझे नहीं फ़र्क पड़ता, क्योंकि जब मैं दुख में था या जब मैं दुखी थी तो कौन था मेरे पास, कौन था मेरे करीब। अभी मेरी किसी डिसीजन से किसी को कुछ प्रभाव पड़ रहा है तो फिर वो मेरी प्रॉब्लम नहीं है। सेवन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है, कहीं ना कहीं ऐसा दिख रहा है कि ये परिवर्तन आपको इस महीने ज़रूर देखने को मिलेगा। सात घंटा सात दिन, इससे ज़्यादा का समय नहीं, ठीक। आइए देखते हैं नंबर थर्ड हमें क्या पता चलता है कि आपके लिए ये जो नया मंथ है वो कौन सी गुड न्यूज़ लेकर आ रहा है। क्या कुछ आप देखेंगे जो आप चाहते हैं, क्या वो चीज़ें होंगी या कुछ समय लगेगा। आइए देखते हैं नंबर थ्री, आप जो चाहते हैं वो काम आपका इस महीने ज़रूर हो जाएगा। वो काम आपका पढ़ाई लिखाई, जॉब, नौकरी या फिर कुछ मन में इच्छा है आपकी, आप जानते हैं कि ये इच्छा इस मंथ पूरी हो जाएगी। बिल्कुल मुझे दिख रहा है कि ये इच्छा आपकी इस मंथ ज़रूर पूरी होने वाली है। बहुत अच्छा रिजल्ट आने वाला है। अगर आप स्टूडेंट हैं ना और आपने नंबर तीन चुना है, यकीन मानिएगा आपने जितना सोचा उससे कई गुना अच्छा नंबर आएगा आपका, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग बच्चे भी हैं जो इस वीडियो को देखते हैं, रिजल्ट आने वाला है लोगों का तो वो देख रहे होंगे। या फिर हो सकता है कि आप परीक्षा मतलब विद्यार्थी हैं, यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं या सिविल सर्विस में की तैयारी कर रहे हैं, आईएएस बनना चाहते हैं, यू या फिर एसएससी करना है, जो भी कुछ है, अगर आपने एग्ज़ाम दिया है तो उसका रिज़ल्ट बहुत पॉजिटिव है। और अगर आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो आपके एग्ज़ाम बहुत अच्छे होंगे, ऐसा भी दिख रहा है यहाँ पे, क्योंकि आपने बहुत मेहनत की है। जब इंसान किसी चीज़ के लिए मेहनत करता है ना तो उसका उसका परिणाम ज़रूर ईश्वर देते हैं। हाई प्रीस्टेस की एनर्जी है, बहुत अच्छा समय आपके लाइफ में है। ये जो नया नया महीना आपके लाइफ में है ना, ये आपके लिए सफलता का महीना रहने वाला है नंबर थ्री। आइए देखते हैं नंबर चार हमें क्या पता चलता है कि आपके लाइफ में ये जो New Month है वो क्या गुड न्यूज़ लेकर आ रहा है, क्या बदलाव, क्या चेंज जो आप चाहते हैं वो काम पूरा होगा या टाइम लगेगा, जो भी कुछ होगा वो कार्ड्स में पता चलेगा। लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, अपना प्यार दीजिएगा सब्सक्राइब करके। वीडियो को लाइक नहीं करते हैं तो प्लीज़ कर दिया कीजिए। आइए देखते हैं नंबर चार हमें क्या पता चलता है। फाइव ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी आ रही है। ये जो महीना आपके लिए है ना, बहुत सारी प्रतियोगिता लेकर आ रहा है। अब प्रतियोगिता हो सकता है कि आप परीक्षा देते हो, विद्यार्थी हो, और नहीं भी हैं तो कोई काम करते होंगे ऐसा जिसमें आपको पता है कि बहुत सारे लोग हैं, सब एक दूसरे को पीछे छोड़ना चाहते हैं, आगे निकलना चाहते हैं, लेकिन आपके लिए गुड न्यूज़ ये है कि आप आगे निकल पाएंगे, ठीक है। तो सफलता तो आपके हाथ आएगी, लेकिन थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि ज़रूरी नहीं है कि सफलता सबको मतलब दबा के कुचल के प्राप्त की जाए, ठीक है। इसका भी ध्यान रखिएगा कि सफल होने के चक्कर में कहीं ऐसा ना हो कि रिश्ते बिखर जाएं, ठीक है। ये चीज़ें दिख रही हैं यहाँ पर, लेकिन सफल तो आप हो जाएंगे। गुड न्यूज़ के लिए हम देख रहे हैं नंबर चार आपने चुना है, फाइव ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। मन में बहुत ज़्यादा एक है जुनून कि ये काम करना है, सफल होना है, तो ये दिख रहा है कि आप बिल्कुल सफल हो जाएंगे। सबको पीछे छोड़ते हुए आप हैं जो अपनी मंजिल तक ज़रूर पहुंचेंगे। फाइव ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। आइए देखते हैं नंबर फाइव हमें क्या पता चलता है कि ये जो महीना है आपके लिए कौन सी खुशखबरी लेकर आ रहा है, कौन सी गुड न्यूज़ मिलेगी आपको इस मंथ। आइए देखते हैं number five. Four of cup की एनर्जी है। आप परेशान चल रहे हैं, रिलेशनशिप को लेकर चल रहे हैं, रिश्तों को लेकर चल रहे हैं। आपके पर्सन आपसे बात नहीं कर रहे होंगे, या फिर ब्लॉक कर दिया होगा, या फिर ब्रेकअप हो गया होगा, या मूव ऑन कर लिया होगा उन्होंने, या फिर उनकी शादी हो गई होगी। कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि रिलेशनशिप में काफ़ी बुरा समय आप देख रहे हैं। आप किसी को पसंद करते थे, वो इंसान आपको रिजेक्ट कर दिया, या फिर आपने उनको रिजेक्ट कर दिया, या फिर फैमिली बीच में आ गई, कुछ तो है यहाँ पे। लेकिन ऐसा दिख रहा है ना कि आप न्यू स्टार्ट के लिए बिल्कुल तैयार हैं। आप चाहते हैं कि ईश्वर आपको बेहतर से बेहतर जो भी हो आपके भाग्य में वो आपको दें, तो आप एक्सेप्ट भी करेंगे। लेकिन आप थोड़ा सा अपनी पास्ट लाइफ में, मतलब अपने जो भी बीता समय है उसको याद करते थोड़ा सा मायूस हो जाते हैं कि ऐसा हुआ तो क्यों हुआ, ऐसा होना था तो वो इंसान मेरी लाइफ में क्यों आया, या अभी भी आपको उनका वेट है, उनकी शादी हो गई, क्यों हो गई, ऐसा कुछ है, ठीक है। फोर ऑफ कप की एनर्जी है। लेकिन ऐसा भी दिख रहा है कि इस मंथ आपके लाइफ में न्यू रिलेशनशिप के चांसेस बन रहे हैं। बहुत जल्द आप इसी महीने अपने पर्सन से मिलेंगे जो आपका सोलमेट होगा और जिसे ईश्वर ने बनाया है आपके लिए, ठीक है। तो ये चीज़ समझिएगा, अगर ये इंसान आपकी लाइफ में है तो खुशियाँ ही खुशियाँ होंगी। हो सकता है स्टार्टिंग में थोड़ा सा आपको एक्सेप्ट करने में लगे कि मतलब आपके जो पास्ट रिलेशनशिप रहे हैं वो ज़्यादा अच्छे थे, लेकिन ये जो रिश्ता होगा ना, ये पूरे जीवन के लिए दिख रहा है मुझे। यहाँ फोर ऑफ कप की एनर्जी है यहाँ आपके लिए नंबर फाइव। उम्मीद करते हैं कि आज की वीडियो आपसे ज़रूर कनेक्ट हुई होगी। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends.